दोस्तों और आप एक PC बिल्ड करना चाहते हैं और आपका बजट जो है वो बहुत ज़्यादा टाइट है और आप चाहते हैं कि 10,000 में एक PC बिल्ड करूँ तो आपके लिए ये वीडियो हो सकता है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने बलाओं कि 10,000 के अंदर आप कै से एक PC को बिल्ड कर सकते हैं और गेम भी खेल सकता है लखिन बहुत हाई-end गेम नहीं खेल सकते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो दोस्तों इस PC को बिल्ड करने के लिए हमें कुछ चीजों की अवशक्ता होगी जैसे कि Motherboard, प्रोसेसर, Ram, Power Supply और internal storage इन सारी ची या फिर कौन सी चीज वो देखने को मिल जाती है तो सबसे पर हम यहां पर बात कर रहते हैं मदरबॉर्ड की तो यहां पर हम यूज करने माले हैं MSI का A320M जो कि यहां पर AM4Socket के साथ आता है और जितने भी पोट्स आपको चाहिए जितनी हमारे नीड होती है वो सारे पोट् से और एक है यहां पर AMD के द्रब से या तो आप AMD का Anthelon 200GE यहां पर यूज कर सकते हैं जिसमें आपको वेगा 3 ग्राफिक्स मिलता है इंटीग्रेटेड दो कोर देखने को मिल जाते हैं और यहां पर 3.2 GHz की क्लॉक स्पीड भी है 5 MB की कैस मेमरी भी देखने को मिल जाती है इसकी प्राइस से वो थोड़ी से ज्यादा है यहां पर 4290 गुपीज यहां पर आपको देखने को मिल जाती है और यह जो प्रोसेसर है वो यहां पर 2018 में रॉंच हुआ था और इसमें आप हाइन गेम नहीं बेसिक्स गेम यहां पर खेल सकते हैं उसके लिए प्रोसेसर काफ काफी पुराना है Q4 2013 में देखने को मिला था यानि उस समय रॉंच के गया था 2013 में और इसकी जो प्राइस है वो यहां पर आपको 2600 देखने को मिल जाती है यानि 2600 रुपीस यानि काफी कम है उससे कॉम्परिशन में यानि 50% का डिफ्रेंस है तो यहां पर आपको जो भी प्रोसेसर है वो काफी दिनों पुराना है तो वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा जहां से आप भी खुद यहां पर चेक कर सकते हैं तो इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं रैम की कि रैम हम कौन सी यूज़ करने वाले हैं तो रैम जो है तो इसे भी आप यहां पर कंसीडर कर सकते हैं आगे दूस्तों यहां पर बात करते हैं पावर सप्राइग की क्योंकि हमें यहां पर मदरबोर्ड को पावर देने के लिए पावर सप्राइग की अब शक्ता होगी तो यहां पर दो चीज़ों को चूज कर सकते हैं दो ब्रैं कर सकते हैं आगे दोस्तों हम यहां पर बात करते हैं इंटर्नल इस्टोरेस की तोर पर हम कौन सी यूज़ करेंगे तो यह है हमारा WD का 500GB SATA Green यहां पर SDD है यानि Hard Disk Drive SSD हम यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारी जो बजट है वहां पर बहुत ज़्यादा कम है और यह जो है वह आपको देखने को मिल जाएंगे यहां पर इसी के यहां पर नियरेस्ट में आपको देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तों यहां पर जितने भी चीज़ें मैंने यूज की है इन सारी के link में आपको description में दे दूँगा अब आप यह सोच रहा होँगे कि cabinet की बात मैंने यहां पर क्यूं नहीं की अगर मैं यहाँ पर cabinet की यहाँ पर यूज करता हूँ अगर online से तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा price difference देखने को मिल जाता है अगर आप यहाँ पर local market से खरी देंगे तब को 1000 या फिर 500 रुपय के देखने को मिल जाएंगे अगर आप basic लेते हैं तो अगर आप खरी देंगे थोगा सा अच्छा दिखने वगा तो आपकी price जोए इंक्रीज हो जाएगी इसलिए मैंने यहाँ पर cover करने के लिए यहाँ पर online में कोई भी ऐसा cabinet नहीं मिलता है जो कि आपको यहाँ पर 500 रुपय में देखने को मिल जाए सब यहाँ पर 2500 या 3500 के उपर देखने को मिल जाते हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पर include नहीं किया है मैं आपको मिलता हूँ किसी और वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई